हेलो एवरीवन, कैसे आप सब लोग? Welcome you to study point JK. मैं Shoaib. गाइस आज एक और Analysis वीडियो लेके आया हूँ मैं, ओके। और ये जो Analysis है ये भी उन कैंडिडेट की तरफ से है जिन्होंने अपना Type Test आज ही क्वालिफाई किया है। तो यहाँ पे इन्होंने मेंशन किया है कि पैराग्राफ का लेवल क्या था, ठीक है, कौन-कौन से साइंस इनको मिले। उसके बाद इन्होंने मेंशन किया है कि क्या बेस्ट अप्रोच रहनी चाहिए जिसके साथ आप अपना Type Test जब वहाँ पे जाके क्वालिफाई कर सकते हो, ठीक है। चाहे आप नर्वस हो, चाहे वहाँ पे आप काफ़ी ज़्यादा प्रेशर फील कर रहे हो, फिर भी आप अपना जो typing test है वो अच्छे से क्वालिफाई कर लोगे, ठीक है। वो क्या अप्रोच है वो मैं अभी आपको बताऊंगा। और इनका Analysis मैंने इसलिए पिक किया क्योंकि पर्सनली मैं उस अप्रोच पे काफ़ी ज़्यादा यकीन रखता हूँ कि अगर कोई भी कैंडिडेट उस अप्रोच के साथ जाके अपना Type Test देता है तो डेफिनेटली वो अपना Type Test qualify कर लेगा, ठीक है। तो नेक्स्ट स्लाइड पे आने से पहले मैं आपको ये इन्फॉर्मेशन दे दूँ कि आपको टाइपिंग पैराग्राफ्स मिल जाएंगे, ठीक है, हमारे telegram channel पे। telegram channel का लिंक है इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन से, वहाँ से जाके आप ज्वाइन हो सकते हो और आप भी उन पैराग्राफ्स को प्रैक्टिस कर सकते हो, ठीक है। और वो जो पैराग्राफ्स मैं वहाँ पे प्रोवाइड करता हूँ वो मैं देख रहा हूँ कि jkssb अभी अपने typing test में किस तरह के पैराग्राफ पूछ रही है, बिल्कुल उसी लेवल का पैराग्राफ मैं आपको टाइपिंग वहाँ पे telegram channel पे प्रोवाइड कर देता हूँ, ताकि आपको एक आइडिया हो जाए कि वहाँ पे पैराग्राफ किस तरह के आ रहे हैं, ठीक है। अब आपकी स्लाइड देखें तो यहाँ पे सबसे पहले ये लिखते हैं अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम अस्सलाम। उसके बाद यहाँ पे उन्होंने अपना नाम मेंशन किया इशरत, और ये लिखते हैं यहाँ पे आज मैंने अपना जो typing test है वो क्वालिफाई किया। वहाँ पे इनकी स्पीड आई 47 वर्ड्स पर मिनट और एक्यूरेसी आई 97%, ओके। तो हमें इनकी एक्यूरेसी देख के एक चीज़ क्लियर हो जानी चाहिए कि इन्होंने वहाँ पे अपना Type Test किस तरह से दिया होगा। तो हमें क्या क्लियर हो रहा है, हमें ये क्लियर हो रहा है कि इन्होंने जब भी कोई वर्ड टाइप किया होगा, अगर उस वर्ड में कहीं पे इनको करेक्शन हो रही होगी तो इन्होंने बिल्कुल वहाँ पे उस वर्ड पे क्या किया होगा, बैक स्पेस की ली होगी, ठीक है। बैक स्पेस की लेने के बाद उस वर्ड को करेक्ट करने के बाद ही ये इन्होंने मूव किया होगा नेक्स्ट वर्ड पे, ठीक है। पूरे 10 मिनट में इन्होंने इस चीज़ को कंटिन्यू रखा होगा। क्या कि अगर इनसे कोई वर्ड गलत होता था ये बैक स्पेस की लेते थे। और स्पीड से हमें क्या क्लियर हो रहा है कि इन्होंने कोई बहुत ही ज़्यादा बैक स्पेस की नहीं ली है, ठीक है, जेन्युइन बैक स्पेस की ली है, ठीक है। इन्होंने बिल्कुल वही अप्रोच फॉलो की है जो मैं आपको टिल डेट बताता आ रहा हूँ कि क्या आपको एक बेस्ट अप्रोच रहेगी, किस तरह से आप अपने typing test को अच्छी स्पीड और एक्यूरेसी के साथ क्वालिफाई कर सकते हो, ठीक है। वहाँ पे पूरे 10 मिनट में आपको वही अप्रोच फॉलो करनी है, सिंपल, बस किसी फालतू बात पे नहीं आपने सोचना नहीं है, ठीक है। तो मैं आप अभी आपको बताता हूँ जिन्होंने नीचे मेंशन किया है। तो यहाँ से मैंने आपको ये बता दिया इनकी एक्यूरेसी देखी हमें क्या पता चला कि पहले इन्होंने अपने गलत वर्ड को ठीक किया होगा बैक स्पेस की लेके, फिर उन्होंने मूव किया होगा नेक्स्ट वर्ड पे, ठीक है। अक्सर कैंडिडेट क्या करते हैं कि पूरे 10 मिनट में फास्ट टाइप करते हैं सब वर्ड्स को, और जो मिस्टेक्स हो रही होती हैं उनको होने देते हैं, बैक स्पेस की को काफ़ी कम लेते हैं, बस स्पीड के चक्करों में, फास्ट टाइप करने के चक्करों में एक्यूरेसी की वजह से वो डिस्क्वालीफाई हो जाते हैं। तो इन्होंने बिल्कुल उस चीज़ पर ध्यान दिया, इनको जहाँ पर गलती हो रही थी इन्होंने बैक स्पेस की ली, फिर उन्होंने मूव किया नेक्स्ट वर्ड पे, ओके। उसके बाद गाइस इन्होंने यहाँ पे लिखा हुआ है कि इनकी जो स्पीड थी वो क्या थी घर पे, 44 से 51, ठीक है।
फोर्टी फोर से फिफ्टी वन थी और वहाँ पे कितनी आ रही है, फोर्टी सेवन। मतलब कितनी अच्छी तरीके से इन्होंने अपना Type Test क्वालिफाई किया, ठीक है। तो नर्वस ये भी हुए होंगे, बट एक अप्रोच होती है जिस अप्रोच के साथ इन्होंने इतना अच्छा वहाँ पे स्पीड लाई है और एक्यूरेसी भी लाई है, ठीक है। उसके बाद इन्होंने thank you लिखा है, यू आर मोस्ट welcome. उसके बाद यहाँ पे इन्होंने लिखा हुआ है कि इनको कुछ, हाँ यहाँ पे इन्होंने लिखा हुआ है जो पैराग्राफ था वो मॉडरेट लेवल का था, ठीक है, ना ही ज़्यादा टफ था ना ही ज़्यादा इजी था, मतलब कि लिखते हैं थोड़ा सा मॉडरेट लेवल का पैराग्राफ था, ठीक है। तो उसके बाद यहाँ पे इन्होंने लिखा कि कुछ कॉमास थे, उसके बाद कुछ हाइफन्स आए, ठीक है, उसके बाद डबल कोटेशन मार्क भी यूज़ हुए। ये सब वो वही साइन कैंडिडेट्स बता रहे हैं जो मैं आपको अभी तक बताता आ रहा हूँ कि आप इन साइंस पे अच्छी कमांड बना लें, ठीक है। यहाँ पे इनकी Analysis देखने के बाद आपको क्लियर हो जाना चाहिए कि ये चीज़ें मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, ठीक है। तो जो कैंडिडेट्स हमारे साथ स्टार्टिंग से जुड़े हैं उनको तो कई कोई प्रॉब्लम वहाँ पे नहीं आई होगी, ठीक है, इतना मुझे यकीन है। उसके बाद इन्होंने कहीं यहाँ पे मेंशन किया है कि I slow down my speed in the beginning, starting में इन्होंने काफ़ी ज़्यादा स्लो टाइप किया, ठीक है, जो कि करना चाहिए, ठीक है। ये मैं ये मैंने भी आपको बताया है कि दस मिनट का अगर Type Test है, ठीक है, स्टार्टिंग के कुछ मिनट में आप थोड़ा सा स्लो टाइप करें, ठीक है। तो ये चीज़ मैंने भी आपको बताई हुई है। उसके बाद यहाँ पे देखते हैं एज़ पर योर सजेशन, ठीक है, ये चीज़ जो इन्होंने यहाँ पे अप्रोच मेंशन की है ना, आप इसको देखें, ठीक है, ये मैं आपको अभी तक बताता आ रहा हूँ। क्या इन्होंने यहाँ पे मेंशन किया है कि जो कॉमन वर्ड्स होते हैं, ठीक है, उन पे अच्छी स्पीड के साथ उनको टाइप करें और जो यूनिक वर्ड्स होते हैं उनको स्लो टाइप करें। मैं आपको बताता आ रहा हूँ, इन्होंने बिल्कुल वैसे ही किया और इन्होंने घर की स्पीड मेंशन की हुई है फोर्टी फोर से फिफ्टी वन और वहाँ पे निकाल रहे हैं फोर्टी सेवन। इन्होंने बिल्कुल वैसी अप्रोच फॉलो की तो इनको वहाँ पे कितनी अच्छी स्पीड आई आपने देख लिया, ठीक है। इसीलिए मैं आपको यही बताता आ रहा था कि जब भी आपको कोई कॉमन वर्ड मिलता है आप उसको फास्ट टाइप कर लें। क्यों? क्योंकि वो आपके पास अपॉर्चुनिटी है कि आप अपनी स्पीड को ज़्यादा ला सकते हैं, ठीक है। और जब आपको यूनिक वर्ड मिलता है कोई, उसको आप स्लो टाइप करें। क्यों? क्योंकि आपके पास ये भी अपॉर्चुनिटी है कि आप अपनी एक्यूरेसी को मेंटेन रख सकते हैं, नाइन्टी परसेंट प्लस रख सकते हैं, ठीक है। इसलिए आपको बस ध्यान रखना होगा कहाँ पे कॉमन वर्ड मिल रहा है और कहाँ पे यूनिक वर्ड मिल रहा है, ठीक है। तो कॉमन वर्ड को आप फास्ट टाइप करके अपनी स्पीड अच्छी ला सकते हैं और इन कॉमन वर्ड्स पे कोशिश करें आपके ज़्यादा फास्ट भी ना करें कि आप दाल लिखने के चक्करों में कैंडिडेट क्या करते हैं, एच ई टी लिख देते हैं, ठीक है। ज़्यादा फास्ट लिखने के चक्करों में इस तरह की मिस्टेक इन वर्ड्स में भी हो जाती है, बट इस तरह से फास्ट फास्ट लिखें कि आपको वहाँ पे बैक स्पेस की ना लेनी पड़े एक, उसके बाद वो जो वर्ड है वो आपको अच्छे से टाइप हो जाए, ठीक है। उसके बाद यूनिक वर्ड्स को अगर आप क्या करेंगे, स्लो टाइप करेंगे तो उससे क्या होगा, जो आपकी एक्यूरेसी है वो मेंटेन रहेगी। क्यों? क्योंकि अगर यूनिक वर्ड की चांसेस काफ़ी ज़्यादा होते हैं गलत होने के, ठीक है। अगर वहाँ पे यूनिक वर्ड पे आपको गलती हो रही है तो आप बैक स्पेस की ले लें, कोई बात नहीं, ठीक है।
तो अगर आप बैक स्पेस की लेते हैं, आप उस वर्ड को करेक्ट कर रहे हैं, कॉमन वर्ड ने तो ठीक होना ही है, यूनिक वर्ड्स को भी आप करेक्ट कर रहे हैं, ठीक है, बैक स्पेस की लेके। तो आप मुझे बताओ, आपकी एक्यूरेसी भी मेंटेन रह रही है और आपकी स्पीड भी मेंटेन रह रही है। बेस्ट अप्रोच होती है गाइस ये, ठीक है। आज इन्होंने इस Analysis के साथ ये भी बता दिया कि जो मैं आपको चीज़ें बता रहा था, ये वाली इस अप्रोच का मैं आपको बता रहा था, इसका प्रैक्टिकल इम्प्लीमेंटेशन भी है Type Test में, बस डिपेंड करता है कि आप किसी को फॉलो करते हो या नहीं, ठीक है। उसके बाद इन्होंने thank you लिखा है, कोई बात नहीं, मुझे खुशी होती है कि जब हमारे एंड से कोई सिलेक्ट होता है, ठीक है, तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है मुझे इस तरह के मैसेजेस देख के जब कोई बोलता है मैं क्वालिफाई हो गया हूँ, ठीक है। और जो कैंडिडेट्स डिसक्वालीफाई हो रहे हैं ना, जो कैंडिडेट्स डिसक्वालीफाई हो रहे हैं, आप प्लीज़ खुद को डीमोरलाइज मत करें, कोई बात नहीं, इसमें नहीं तो नेक्स्ट बहुत अपॉर्चुनिटीज़ हैं, ठीक है। उसके बाद अभी फोर फाइव जो नोटिफिकेशन था, ठीक है, उसमें भी जूनियर असिस्टेंट की वैकेंसीज हैं, वहाँ पे भी आप चेक कर लेना, I think जहाँ तक मुझे याद है उसमें भी वैकेंसीज हैं। तो यहाँ पे नहीं हुआ तो आपका वहाँ पे हो जाएगा, हमारे एंड से आपको हेल्प मिलती रहेगी। ऐसा नहीं है कि यहीं ये जो फेज़ होगा इन्हीं फेजेस के साथ हमारी जो प्रिपरेशन है वो ख़त्म हो जाएगी ना, हमारी यहाँ पे हमारे चैनल पे प्रिपरेशन चलती रहेगी typing test की भी, ठीक है। तो उसके बाद गाइज मैं आपको बता दूँ कि मैं डिफ़िकल्ट paragraphs प्रोवाइड अब आपको नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। उसका मैंने आपको बताया यही रीज़न है कि मैं आपको डिफ़िकल्ट पैराग्राफ नहीं प्रोवाइड कर रहा हूँ, क्योंकि मैं वो पैराग्राफ प्रोवाइड कर रहा हूँ जिस तरह के पैराग्राफ jkssb पूछ रही है, ठीक है। क्योंकि हमारे साथ जो कैंडिडेट्स हैं उनका Type Test के तो कल होगा या परसों होगा, उनको मैं डिफ़िकल्ट पैराग्राफ दे दूँ, ठीक है। मेरे उस पैराग्राफ प्रोवाइड करने की वजह से वो एग्ज़ाम में उनको वो कर भी सकते होते, हो सकता है मैं उनको पहले डीमोरलाइज कर दूँ, ऐसा मैं नहीं करूँगा। मैं बिल्कुल अभी मैं जो पैराग्राफ प्रोवाइड कर रहा हूँ वो मैं jkssb जैसा लेवल रख रही है, मैं उस तरह का पैराग्राफ आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ, ठीक है। तो आपकी, आपको आज की ये वीडियो कैसी लगी आप प्लीज़ लाइक करके बताएं। तो कोई भी डाउट है आप इसी वीडियो के नीचे कमेंट करें, मैं आपको आंसर करने की कोशिश करूँगा। उसके बाद आपको मैंने बताया कि टेलीग्राम पे भी ज्वाइन हो जाएँ, ओके। तो thank you guys, bye.